हे गाइस, गुड मॉर्निंग। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब अच्छे होंगे। दोस्त, तीन दिनों के लगातार बारिश के बाद आज जाकर के कहीं ना कहीं थोड़ी सी हल्की सी धूप आई है और देख सकते हैं हमारे जितने भी पौधे हैं सारे के सारे ऐसे ही हैं और हमने अभी इन गमलों को बाहर निकाला है। तो इसके बारे में तो मैं बात नहीं करूँगा। आज जो है हम बात करने के लिए आए हैं वो है इस शिमला मिर्च पे। आप देख सकते हैं ये शिमला मिर्च है और शिमला मिर्च की कंडीशन कैसी है। इसमें कुछ शिमला मिर्च लगे हुए हुए हैं जो छोटे हैं और काफ़ी जो शिमला मिर्च के जो देख सकते हैं इसके जो छोटे-छोटे फल हैं और शायद फल ही हैं जो गिर चुके हैं, कुछ फ्लावर्स हैं जो कि गिर चुके हैं। तो इसी के प्रॉपर इसी के बारे में हम बात करेंगे और बस ज़्यादा नहीं, पाँच मिनट में समय लूँगा आपका और मैं आपको बताऊंगा। ऐसे तो मैं दो दिन पहले इस पे वीडियो बनाना चाह रहा था लेकिन बारिश के कारण मैं नहीं बना पाया। तो गाइज होता क्या है, सीधे पॉइंट पे आते हैं कि आखिर कई सारे लोग सोचते होंगे कि हमारे फ्लावर्स आते हैं लेकिन फ्लावर्स आने के बाद वो फल में भी कन्वर्ट हो जाते हैं, फ्रूट में कन्वर्ट हो जाते हैं, लेकिन फ्रूट जो है वो गिर जाते हैं। तो सीधा-सीधा मतलब ये होता है दोस्त कि ऐसा क्यों होता है? तो कहीं ना कहीं पेड़ में कमज़ोरी होती है। अब कमज़ोरी क्या होती है भाई कि अगर उसे खाना ना मिलेगा तो वो क्या करेगा, अपने छोटे-छोटे पहले अंगों को गिराना शुरू करेगा। तो मतलब ये है कि इसमें न्यूट्रिशन की कमी हो जाती है। अब किस तरह की न्यूट्रिशन की कमी, हम तो नॉर्मली सबको न्यूट्रिशन देते हैं, जैसा कि हम लोग क्या यूज़ करते हैं, एन पी के यूज़ करते हैं, डी ए पी यूज़ करते हैं, किसी भी प्रकार fertilizer यूज़ करते हैं, है ना, और स्प्रे वगैरह सब कुछ करते हैं। और ज़्यादातर हम क्या यूज़ करते हैं, केमिकल का यूज़ करते हैं। तो दोस्त जो फलों का गिरना होता है, फ्लावर्स जब अच्छे से बन जाते हैं और हम जब किसी प्रकार का कोई पेस्टिसाइड यूज़ करते हैं, है ना, अ, किसी डिसीज़ को ख़त्म करने के लिए या फिर इंसेक्ट को ख़त्म करने के लिए, तो वहाँ पे क्या होता है, इसका प्रभाव इन फूलों पर भी पड़ता है और जिसके कारण जो परागण क्रिया है वो सही से नहीं हो पाने के कारण ये जो फ्लावर बर्ड्स है वो सारे के सारे गिर जाते हैं। और देख सकते, मैं आपको दिखाता हूँ। और ये देखिए यहाँ पे क्या है, आप देख सकते हैं इसके बगल में ही हमने इसे रखा हुआ है। ऐसे तो हमने इसे कोकोपीट में उगा रखा है और पूरी जो मेथड है वो हाइड्रोपोनिकली है। हमने इसे hydroponic तरीके से पूरा सेट किया। इसमें जो न्यूट्रिशन डाला है वो hydroponic तरीके से डाला है बस, लेकिन हमने इसमें क्या करा था, कुछ अलग सा एक्सपेरिमेंट करने के लिए हमने इसमें उस कुछ नहीं डाला था। तो देख सकते हैं इसकी जो कंडीशन है। और यहाँ पे देख सकते हैं इसके बगल में हमने इसे तीसरा पौधा, जो हमारा ये फर्स्ट पौधा है, ये हमारा सेकंड है और ये हमारा थर्ड पौधा है, जिसमें हमने दोनों में तो सेम कंडीशन में न्यूट्रिशन डाला है, बट लेकिन इसमें हमने न्यूट्रिशन की कमी होने के कारण देख सकते हैं, ये मैं सोचता था कि आखिर ऐसा क्यों होता है, तो ये पता चला हमें कि ये न्यूट्रिशन की कमी है। और किस तरह की न्यूट्रिशन की कमी है, माइक्रो न्यूट्रिशंस जो हमारे होते हैं उस तरह की न्यूट्रिशन की कमी होती है, जिसमें अगर धीरे धीरे पौधों को लगती है कि मुझमें कमजोरी है तो वो पहले फ्लावर्स को गिराना स्टार्ट करता है। उसके बाद क्या करता है, फ्लावर्स जब लगता है कि और ज़्यादा कमज़ोरी है तो जो छोटे छोटे फल बने होते हैं उन्हें भी ये गिराना स्टार्ट कर देता है। उसके बाद भी अगर इसको लगता है कि मेरे शरीर के अंदर कमज़ोरी है, मुझ मैं इन लोगों को नहीं संभाल पाऊँगा, तो वो जो छोटी छोटी जो पत्तियाँ होती हैं पहले वो पत्तियों को गिराना स्टार्ट करता है। और उसके बाद भी अगर उसको लगता है कि मेरे को न्यूट्रिशन नहीं मिल रहा है, मैं क्या करूँ, तो धीरे धीरे पौधा खुद को समाप्त करना स्टार्ट कर देता है और अलग अलग तरह की बीमारियाँ इसमें लगनी शुरू हो जाती है। वैसे तो आम तौर पे इसे दो तरह की बीमारियाँ लगती हैं, जैसा कि लीफ कर्ल हो गया ये, और एक और बीमारी है जो कर्ल होने की बीमारी है, इसमें दो तरह की है ना, ये दोनों बीमारियाँ इसमें लग जाती है, जिसमें पत्तियाँ मुड़ जाती हैं। ये सब बीमारियाँ इसमें ज़्यादातर लगने देखते हैं और ये ज़्यादातर फैलता भी है, तेज़ी से फैलता, अगल बगल फैलता भी है, लेकिन हमने कंट्रोल करके रखा है इन दोनों पौधों के बीच में, में देख सकते हैं। तो ये हम मैं तो एक्सपेरिमेंट कर रहा था इस वजह से ऐसा है, नहीं तो अगर अगर ऐसा नहीं होता तो शायद देख सकते हैं। इसमें जो है फ्रूट्स हमारे कितने अच्छे से लगे हुए हैं और काफ़ी अच्छे फ्रूट्स हैं, और इसे हमने नौ बाई नौ के ग्रो बैग में ही तैयार किया है, काफ़ी अच्छे फ्रूट्स हैं। तो दोस्त ध्यान रखें इस बात का कि अगर आपके पौधों में न्यूट्रिशन की कमी हो रही है तो ऐसा होगा, और आपको समय समय पे नाइन्टी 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 जो एन पी के होता है आप उसका यूज करें, बहुत बेहतर होता है। और उसके बाद जब फ्लावर्स बनने स्टार्ट हो जाए तो उसके बाद आपको एन पी के का यूज़ नहीं करना है नाइन्टी नाइन्टी नाइन्टी, उसके बाद फिर आपको जीरो जीरो फिफ्टी का यूज़ करना, उसके कुछ अलग मेथड, उसके अलग रूल्स हैं, उसके बारे में आपको अलग वीडियो में बताऊंगा कब क्या यूज़ करना है। तो दोस्त थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you, bye bye, take care, happy gardening.